अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अच्छा, बहुत दिनों से मैं एक टॉपिक की तरफ एक फ़ोकस करना चाह रही थी और आज मैंने बहुत सोचने के बाद इस टॉपिक को हाईलाइट किया है और वो है about panic, panic situation. Panic situation, panic है क्या? एक ऐसी चीज़ जिसने हमारे दिमाग को पागल कर दी है and we are got exhaust. Panic word क्या है? Panic, pain of interconnection. अब इसमें मतलब क्या है कि हम लोग रोज़मर्रा every we do everything and we got frustrated. हमारी फ्रस्ट्रेशन क्या है? Because of the overloaded work. अगर हम स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो स्टूडेंट अगर panic हो रहा है because of the papers, because of the teacher, because of the workload. अगर टीचर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो teacher is exhausted because of the curriculum complexion, complete complete करना है उसको सिलेबस को, because of the working of all that, और उस पर फिर बच्चों को पढ़ाना और उस सब चीज़ों को देखते हुए ये कंप्लीट करना। बात सिर्फ इतनी सी आ रही है, where we are getting it, we are wasting our time because of the overloaded burdenized work which we get. उस पर panic हो जाना, उस पर सर दर्द करना, अपने आप को एग्जॉस्ट फील करना और उससे अपने आप को कैसे बचाया जा सकता है, इसकी दो सिचुएशंस हैं। पहली चीज़ ये है कि आप अपने आप को काम में इतना लिमिटेड कर लें कि वो सिर्फ एक काम हो। मीन्स कहने का मकसद है कि इंसानी दिमाग जब मल्टीपल कामों पर गुस्सा है तो उस वक्त बंदा दिमाग, आप कभी नोट करें कि when you do at a time four tasks तो आपका दिमाग हर वक्त फ्रस्ट्रेटेड होगा। और अगर आप एक काम करेंगे और वीकेंड में एक दफ़ा आउटिंग करेंगे तो आप रिफ़्रेश फील करेंगे, है ना। फ्रेश फील करने का मकसद सिर्फ ये है कि आपके दिमाग को भी थोड़ा सा चीज़ चाहिए ताकि आप रिलैक्स कर सकें। उसके बाद आप जब दोबारा काम की तरफ जाते हैं तो काम की तरफ जब आप दोबारा जाएंगे तो उससे ये होगा कि आप रिलैक्स फील करेंगे और काम को एक्टिव होकर करेंगे। When you don't do it then you feel inactive. बात सिर्फ इतनी सी आती है कि panic मतलब यही है कि do the work in a limited way and make your mind fresh. हम लोग चीज़ों को बहुत लिमिटेड कर लिमिटेस कर लेते हैं, लिमिट लिमिटलेस लिमिट इस सेंस में कि हम लोग एक लिमिट हमने नहीं रखी, हर काम में एक अपने आप को बर्डनाइज कर दिया। दूसरा मैंने एक और चीज़ पॉइंट ऑफ व्यू की थी, corrections and degradation. Degradation means कि अपने आप को दूसरों से कमतर समझना।
मैं एक बात करती हूँ, देखें favouritism is not one thing. आप अपने आप को अपनी परफॉर्मेंस के मुताबिक रख सकते हैं। कैसे रख सकते हैं? कि उतना ही काम करें जितना आपको डिमांड किया जा रहा है। ठीक है? क्या मतलब? मतलब कहने का मकसद ये है कि वही काम करें जिसकी आपसे डिमांड की जा रही है। आप एक फेवरेटिज़म में, एक अदारे में जब आप दो लोग इकट्ठे काम कर रहे होते हैं ना, तो क्या हो रहा होता है? दो लोग जब इकट्ठे एट अ टाइम जब काम कर रहे होते हैं तो वो दोनों एक लिमिटलेसली उन चीज़ों में एक बंदा किसी की तारीफ़ बर्दाश्त नहीं करता। मैंने अक्सर अदारों में ये चीज़ देखी है और I am feel so helpless, sorry to say, कि मुझे ये फ़ील हुआ कि देखें कोई अगर अपने काम की सलाहियत से क्रेडिट ले रहा है तो ये उसकी अचीवमेंट है। This is one of the biggest achievement of the of the thing. और उसके बावजूद भी आप ऐसी चीज़ें करें कि भाई आप कहेंगे नहीं मैं ये नहीं हूँ, इसको क्यों हो गया है या उसमें नुक्स निकालना, इसका क्या फ़ायदा? मज़ा तो तब है जब आप काम कर रहे हैं और आपके काम की सलाहियत की बुनियाद पर आपको एक रिवॉर्ड दिया जा रहा है। This is your biggest biggest achievement. तो काम को अपने हद तक महदूद रखना और वही काम करना जिसमें आपको आगे अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिल सके, ये सबसे बड़ी चीज़ होती है। तो ये चीज़ सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है because of the about about your achievements, about your capabilities कि आप अपने काम को उतने तक महदूद रखें जितना आप काम कर सकते हैं। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो favouritism and panic, these are those things, अगर हम अपने दिमाग से इन चीज़ों को निकाल दें तो हम अपने काम की तरफ रिलैक्स होकर कर भी सकें और किसी चीज़ की टेंशन ना लेना। This is one of the biggest thing I want to say. तो ये चीज़ सबसे पहली बेस्ट चीज़ है कि book reading, source of information, lack limited knowledge, these are the bestest things to accomplish a task and to accomplish your work. ठीक है, ये एक चीज़ मैं आपको बताना चाह रही थी। Thank you so much.